दोस्तों, चलिए आज आप मेरे छत पे बने टेरेस गार्डन में देख, आज मैं सब्जियों की करने वाली हूँ यहाँ से हार्वेस्टिंग। तो देखिए कौन कौन सी मैं हार्वेस्टिंग करूँगी। नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh डोगरा स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने चैनल में। आज दोस्तों मैं अलग अलग किस्म की हार्वेस्टिंग करूँगी। पहले तो शुरुआत यहीं से करते हैं, बीट रूट से, चुकंदर से। तो ये देखिए कितने हेल्दी चुकंदर हो गए हैं। पानी लगाने वाला भी हो गया। पहले हार्वेस्टिंग कर लेती हूँ, बाद में पानी लगा लेंगे। पत्ते मुरझा गए हैं इसके दोस्तों। कंद भी और लीव्स भी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। ये बीट रूट में जो जो हेल्दी दिखते हैं मेरे को, वो मैं निकालती जाती हूँ साथ साथ में। कुछ के तो अभी नहीं बने हुए हैं, जो थोड़े साइज़ बड़ा हो जाता है वो मैं निकाल लेती हूँ। ये देखिए इतने सारे मैंने हार्वेस्ट कर लिए, ज़रूरत के मुताबिक मैंने निकाल लिए। जब चाहिए होंगे फ्रेश ले जाएंगे। दोस्तों देखिए मैंने ये दो क्रेट में लगाए हुए हैं और एक ग्रो बैग में लगाया हुआ है। तो हर दूसरे तीसरे दिन मैं हार्वेस्टिंग कर कर लेती हूँ, तो अच्छा लगता है घर की सब्ज़ी। ये बीट रूट तो है भी इतनी महंगी है, तो अगर घर में ऑर्गेनिक मिल जाए चाहे थोड़ी सही, तो ज़रूर आप लोग भी लगाएं। और ये देखिए साथ में टमाटर टमाटर की भी हार्वेस्टिंग हो गई है, ये भी कर लेती हूँ। और ये कं, जो कंटेनर जो है ये मैं दोस्तों तैयार कर रही हूँ भिंडी लगाने के लिए। ग्रो बैग वगैरह भी मैंने काफ़ी सारे तैयार करके रखे हैं भिंडी लगाने के लिए। ये देखिए सामने जो देख रहे हैं ना कंटेनर खाली, ये भिंडी के लिए मैंने तैयार करके रखा हुआ है। तो भिंडी लगाएँगे अभी, करेला लगा चुकी हूँ, घिया भी लगा चुकी हूँ। तो अभी देखते हैं कौन कौन से, अभी देखती हूँ। गर्मियों में जो भी लगने वाली सब्ज़ियाँ हैं, उनके सीड्स वगैरह लगाऊँ, लाऊँगी बाज़ार से, फिर लगाऊँगी। ये टमाटर की भी देखिए कितनी सारी हार्वेस्टिंग हो गई है। मटर हैं, मटर भी मैं दूसरी बार हार्वेस्ट कर रही हूँ। पहले भी मैंने एक बार डेढ़ के जी डेढ़ दो के जी के करीब मैंने कर ली थी तो आज भी मुझे लगता है काफ़ी निकल आएगी। मटर का तो मैंने सोचा नहीं था कि इतने सारे निकलेंगे, इतने सारे हो जाएँगे। अभी मैं दोबारा लगाने की तैयारी में हूँ। यही वाले जो मटर है, इसी में से निकाल के मैं दोबारा ग्रो कर दूँगी। हार्वेस्टिंग तो बीच बीच में बच्चे ले जाते हैं, जैसे कभी मैगी वगैरह बनानी है तो उसमें डालने हैं, या फिर कभी जैसे सूप वगैरह बनाना हो तो ले जाते हैं। कहने का मतलब कि जब थोड़े चाहिए हो दो मुट्ठी भर तो ले जा। मेरे पास कंटेनर वगैरह तो है ही है, कंटेनर ग्रो बैग वगैरह तो मैं उसमें और लगा दूँगी मटर। मटर के प्लांट थोड़े थोड़े ऐसे पत्ते इसके सूखने लग गए हैं। इसकी दो दो तीन ही हार्वेस्टिंग मिलती है, ज़्यादा नहीं। अगर ज़मीन में हो, खेत में हो तो हो सकता है ज़्यादा मिल जाए। ये कंटेनर में लगे हैं तो इसमें से तो कम ही मिलेंगे। ये धनिए के लीव्स भी हार्वेस्ट कर लेती हूँ। जो जो मिलता जाता है मैं करती जा रही हूँ हार्वेस्ट। ये देखिए इतनी सारी धनिया पत्ती भी निकल आई। धनिए के बिना तो सब्ज़ी अधूरी है, धनिया ना डालो तो सब्ज़ी का। मटर तो काफ़ी सारे निकल आए हैं। एक बार और हो जाएगी जो थोड़े जिनमें दाने नहीं बने अभी छोटे छोटे हैं, वो नहीं मैं हार्वेस्ट कर रही हूँ, वो अगली बार कर लूँगी। एक हार्वेस्टिंग और मिल जाएगी करने को, और साथ में ही फिर प्लांट्स भी वगैरह निकाल दूँगी ये मटर के।
ये देखिए मैंने कितनी सारी इसके बीज ही बथुआ है, पालक है। बथुआ पहले लगाया था, मटर मैंने बाद में लगाए, बथुआ हुआ नहीं था तो मैंने इसमें मटर के सीड लगा दिए। तो बाद में बथुआ भी हो गया और मटर भी हो गए। तो मटर के प्लांट तो मैं निकाल दूँगी अभी थोड़े दिनों में, क्योंकि हार्वेस्टिंग ख़त्म हो जाएगी इसकी। ये देखिए सूख रहे हैं पौधे, इनकी तो ख़त्म हो गई है, आगे फ्रूटिंग लगना बंद हो गई है। अब थोड़ा गार्डन की भी सेटिंग करेंगे, पूरा बिखरा पड़ा हुआ है दोस्तों, मैं दिखा नहीं रही हूँ आप लोगों को क्योंकि पूरा गार्डन मेरा बिखरा पड़ा हुआ है। कहीं मिट्टी पड़ी है, कहीं बाल्टियाँ पड़ी हैं, कहीं कुछ ऐसे ही जगह जगह। अभी काम ख़त्म हो गया आज, तो अभी करेंगे साफ़ सफाई गार्डन की। ग्राउंड फ्लोर में भी जो गार्डन है उसमें भी बहुत ज़्यादा सेटिंग जो है अदल बदल हो गई है। प्लांट भी काफ़ी सारे सूख गए हैं उसमें से, थोड़ा चेंज करूँगी एक दूसरे में। तो ये देखिए दोस्तों आज की हमारी हार्वेस्टिंग कितनी सारी निकल आई है, बिल्कुल प्योर ऑर्गेनिक वेजिटेबल। हाथ भी कितने गंदे हो गए हैं <laughs> सब्जियां तोड़ते तोड़ते। ये चेरी टमाटर हैं दोस्तों, थोड़े से थोड़े से दूसरे। तो आज का वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ, मिलते हैं अगली नई वीडियो में।